हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आज मैं आप लोगों को 10th science का यानी कि विज्ञान का आपको बताने वाली हूँ कि syllabus क्या होगा और आपको कौन से चैप्टर से कितने नंबर मिलेंगे, यानी कि कितने नंबर्स के क्वेश्चन आएंगे। मैं 10th science English medium Hindi medium दोनों का ही बताने वाली हूँ। कुछ बच्चे मुझे कमेंट में पूछ रहे थे कि 50 नंबर का क्वेश्चन पेपर आने वाला है तो आप 75 नंबर का क्यों बता रही हैं। तो मैं आपको एक बात बता दूं बच्चों, जिसने भी ये बताया है आपको कि 50 नंबर का इस साल एग्ज़ाम होगा, तो ये अभी तक क्लियर नहीं हुआ है। अभी तक बोर्ड से, मतलब cgbsE जो बोर्ड है वहाँ से ऐसा कोई भी आदेश नहीं आया है। ये हो सकता है जनवरी या फरवरी में वो क्लियर करे, लेकिन अभी तक ऐसा ही है। ये ब्लूप्रिंट cgbsE के साइट से ही मैंने अपलोड किया है, जिसमें साफ-साफ लिखा है 2020-21 का ब्लूप्रिंट है। तो अभी तक तो यही डिसाइडेड है कि यही आ, आपका मार्किंग सिस्टम होगा। बाकी अगर कोई अलग चेंजेस होंगी तो वो ज़रूर आदेश में बताया जाएगा, जो कि अभी तक नहीं बताया गया है। अगर वो आदेश आएगा तो मैं ज़रूर उसके बारे में भी बता दूंगी आप लोगों को, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ भी आदेश नहीं आया है। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं। तो देखिए, इसमें पहला यूनिट में है अम्ल, क्षार एवं लवण और दूसरा है तत्वों का आवर्ती वर्गीकरण, यानी कि ये 8 नंबर का आएगा। इंग्लिश मीडियम वालों में भी देख लेते हैं। इंग्लिश मीडियम का देखिए, आप देख सकते हैं सेकंड नंबर वाला जो चैप्टर है एसिड बेसेस एंड सॉल्ट्स, ये वाला चैप्टर, फोर्थ वाला chapter periodic classification of elements, तो ये दोनों चैप्टर का मिला के आपको 8 नंबर का क्वेश्चन इन दोनों चैप्टर में से आएगा। यूनिट 2 में देखते हैं धातु एवं धातु कर्म और धातुओं का रसायन, ये दोनों चैप्टर में से आपको 8 नंबर के क्वेश्चन आएंगे। इंग्लिश में हम देख लेते हैं धातु एवं धातु कर्म इंग्लिश में है, देखिए चैप्टर 9 मेटल्स एंड मेटलर्जी, और धातुओं का रसायन यानी की है chemistry of non metals lesson 11। देखिए ये 9 और 11 ये दोनों में मिला के आपको 8 नंबर्स का आ सकता है। तो 4-4 नंबर के दो क्वेश्चन भी आ सकते हैं, है ना, एक लंबी क्वेश्चन भी आ सकता है, दो छोटे स्मॉल क्वेश्चन भी आ सकते हैं। तो इस प्रकार के आपको 8 नंबर के इन दोनों चैप्टर में से कर लेने हैं।
आपको एक बात बताना चाहती हूँ, मैंने इस बार ठान लिया है कि बच्चों का कैसे भी करके 90 स्कोर करवाना है। तो उसके लिए मैंने प्लेलिस्ट बनाया है। प्लेलिस्ट में सबसे पहले आपको मिलेगा board exam 2021 study tips. आपको कैसे तैयारी करनी है, उसके लिए आपको कौन-कौन से स्टडी टिप्स मैं दे सकती हूँ, वो सारे मैंने यहाँ पे अपलोड किए हैं। आप इसमें जाके देख सकते हैं टाइम टेबल कैसे बनाना है, अपने स्पीड को कैसे बढ़ाना है, नोट्स कैसे बनाना है। और स्पेशली Class 10th board के लिए मैंने प्लेलिस्ट बनाया है, रिवीजन प्लेलिस्ट, जिसको आप करेंगे तो आप बहुत अच्छे से Class 10th board exam की तैयारी कर सकते हैं, स्पेशली इंग्लिश। देखिए लिखा है यहाँ पे, स्क्रॉल करते हुए नीचे जाएंगे तो class 10th English board exam 2021 revision series लिखा हुआ है। तो इसको क्लिक, क्लिक करेंगे ना, इसमें 27 वीडियो है। जैसे ही इसको क्लिक करेंगे तो आप इसके अंदर चले जाएंगे और इसमें लाइन से देखिए सारे वीडियोस बने हुए हैं। ये सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं Class 10th वालों के लिए, स्पेशली इंग्लिश और उससे रिलेटेड बहुत सारे आने वाले वीडियोस में सारे प्लेलिस्ट इसी में ऐड होते जाएंगे Class 10th का स्पेशली। तो इस प्लेलिस्ट को आप ध्यान रखिए और इसी प्लेलिस्ट में आपको हर सब्जेक्ट का मिलता जाएगा। तो इस प्लेलिस्ट में आपको सैम्पल पेपर भी दिख रहे होंगे, इस प्लेलिस्ट में आपको ब्लूप्रिंट भी दिखेगा, इस प्लेलिस्ट में आपको syllabus भी मिलेगा, इस प्लेलिस्ट में आपको इंग्लिश के सारे Chapters मिलेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे, सब कुछ। तो इस प्लेलिस्ट को ध्यान में रखना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब आते हैं यूनिट 3 में। यूनिट 3 में देखिए हिंदी मीडियम वालों का दैनिक जीवन में रसायन, हाइड्रोकार्बन के व्युत्पन्न, ये दो है। और इंग्लिश में इसको अगर देखें तो केमिस्ट्री इन डेली लाइफ, और देखिए केमिस्ट्री इन डेली लाइफ 17 नंबर में है, आपको दिख रहा होगा। और उसके बाद है डेरिवेटिव्स ऑफ हाइड्रोकार्बन। तो ये दोनों में से आपको 8 नंबर के क्वेश्चंस आएंगे, इसका ध्यान रखना है। मैंने पहले ही बोला 4-4 नंबर के भी आ सकते हैं या फिर 2-2 नंबर के 2 क्वेश्चन और 4 नंबर के 1 क्वेश्चन, तो इस तरीके से आपको पूछा जा सकता है। मैं Class 10th science का पूरा एक साथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देने वाली हूँ, तो आप लोग उसके लिए तैयार रहिए। एक वीडियो मैं स्पेशली बनाने वाली हूँ जिसमें मैं Class 10th का सारा पिछले 5 सालों में जितने क्वेश्चंस आए हैं सारे क्वेश्चंस को मैं एक वीडियो में बनाकर देने वाली हूँ, तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा, हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम दोनों के लिए ही। अब यूनिट 4 में आते हैं, ऊष्मा एवं ताप, ऊर्जा स्वरूप एवं स्रोत। ठीक है, ये दोनों चैप्टर से आपको 7 नंबर का क्वेश्चन आएगा। इंग्लिश मीडियम वाले देख लीजिए, हीट एंड टेम्परेचर और दूसरा है एनर्जी फॉर्म्स एंड सोर्सेज, देखिए 80 नंबर में है। तो ये दोनों लेसन्स में से आपको 7 नंबर का क्वेश्चन आएगा। छोटे भी आ सकते हैं, लॉन्ग भी आ सकते हैं, तो आप उस हिसाब से प्रिपेयर कीजिएगा। नेक्स्ट यूनिट है यूनिट नंबर 5। यूनिट नंबर 5 में देख लेते हैं
प्रकाश परावर्तन एवं अपवर्तन समतल सतह से, और दूसरा है प्रकाश परावर्तन एवं अपवर्तन गोलीय सतह से। ये 10 नंबर का दोनों चैप्टर में से आएगा। छोटे भी आ सकते हैं, लॉन्ग भी ज़रूर आएंगे और इसमें डायग्राम वगैरह भी आता है, तो इसको ध्यान में रखना है। इसी को इंग्लिश में देख लेते हैं, light
Reflection and refraction from plane surfaces, देखिए 10 नंबर वाला। और उसके बाद है 13 नंबर में light reflection and refraction in spherical surfaces. तो इन दोनों में से 10 नंबर के क्वेश्चंस आपको प्रिपेयर करने हैं। नेक्स्ट यूनिट देखते हैं, यूनिट 6, विद्युत धारा एवं परिपथ, और है विद्युत के चुंबकीय प्रभाव। इन दोनों में से आपको 9 नंबर के क्वेश्चंस आएंगे। इसका इंग्लिश में हम देख लेते हैं। Electric current and circuit 6 number का लेसन है, और इसके बाद है मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। तो ये दोनों चैप्टर में से आपको 9 नंबर के क्वेश्चंस आ सकते हैं। सातवां यूनिट है जीवों का विकास, और उसी में दूसरा है अनुवांशिकी जनकों से संतानों तक। तो इन दोनों लेसन में से आपको 8 नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इंग्लिश में देख लेते हैं। जीवों का विकास यानी पहला नंबर चैप्टर इवोल्यूशन और अनुवांशिकी जनकों से संतानों तक है। नीचे देखिए आप chapter number 15 heredity from parents to offspring. तो इन दोनों लेसन में से आपको 18 नंबर के क्वेश्चन आंसर्स पूछे जाएंगे। इस हिसाब से आपको तैयार करना है। उसके बाद आते हैं हम यूनिट नंबर 8 में। ये सबसे बड़ा यूनिट है, प्लस इसमें सबसे ज़्यादा नंबर के क्वेश्चंस आते हैं, 13 नंबर के क्वेश्चंस आते हैं। ये है जैविक प्रक्रियाएं। पहला है पोषण, परिवहन, श्वसन, उत्सर्जन। दूसरा है नियंत्रण एवं समन्वय, और तीसरा है प्रजनन, वृद्धि और परिवर्धन। ठीक है, तो इनमें से तीनों चैप्टर में से आपको 13 नंबर के 13 नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें हम इंग्लिश मीडियम में देख लेते हैं, सारे लाइफ प्रोसेस वाले चैप्टर्स है। देखिए, life process, nutrition, transport, respiratories and excretion. फिर लाइफ प्रोसेस देखिए 8 नंबर वाला लेसन, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन। फिर नीचे आकर देखिए आप लाइफ प्रोसेस 40 नंबर लेसन है, life processes, reproduction, growth and development. ये तीनों ही लाइफ प्रोसेस के जो Chapters हैं, इन तीनों में से आपको 13 नंबर के 13 नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो इस तरीके से आपको प्रिपेयर करना है। अब लास्ट यूनिट आते हैं, यूनिट नंबर 9, जो कि है हमारा पर्यावरण, पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रभाव। तो इसमें से आपको 4 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इंग्लिश में देखिए, इंग्लिश में है ये lesson 5, our environment, energy flow in ecosystem. तो इस चैप्टर में से आपको 4 नंबर के क्वेश्चन आंसर्स प्रिपेयर करने हैं करने हैं। तो इस तरह से आपका ये पूरा कंप्लीट होता है कि आपको कैसे साइंस में किस किस लेसन से कितने कितने नंबर के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। I hope मैंने आपको बहुत अच्छे से क्लियर कर दिया है। और इसके सारे क्वेश्चन आंसर्स जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स हैं वो भी मैं कुछ ही दिनों में अपलोड कर दूंगी। मुझे थोड़ा समय दीजिए क्योंकि पिछले 5 साल के क्वेश्चन पेपर्स में से ढूंढ कर निकालने हैं, तो मुझे इसमें टाइम लगेगा। मैं मैथ्स के भी दूंगी, मैं सारे सब्जेक्ट्स के दूंगी बच्चों, आप बिल्कुल परेशान ना हो, है ना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अच्छे से पढ़िए। और अगर मेरी ये मेहनत, क्योंकि मैं बहुत मेहनत कर रही हूँ बच्चों, इसके पीछे। तो इसीलिए मेरी इस मेहनत को आप रिवॉर्ड देना चाहते हैं, कुछ करना चाहते हैं मेरे लिए, तो बस इतना ही कीजिए कि लाइक कर दीजिए और मेरे इस वीडियोस को अपने सारे दोस्तों तक शेयर कर दीजिए। बाय बाय, अपना ध्यान रखिए, लव you.